Everyone, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, welcome back to my another video. I hope आप लोग ठीक होंगे और अच्छे होंगे, खुश होंगे। सो, आज हम वीडियो देखने वाले हैं हिंदुस्तान स्पेशल की वीडियो, जिसमें पाकिस्तानी मीडिया डिस्कस कर रहा है तालिबान के ऊपर कि तालिबान ने जो है वो आ, आ, hamari bees saal ki mehnat को जो है मतलब वो पानी में डाल दी, मतलब मिट्टी में डाल दी है। तो खैर ये न्यूज़ हम देखते हैं कि वो क्या डिस्कस कर रहे हैं पाक मीडिया और कौन सी ऐसी मेहनत है जो उन्होंने पाक मतलब कि मिट्टी में डाल दी है और उसको मदोल दिया। मदोल मीन्स समझते ही हैं ना आप, मदोल मीन्स के वो क्या कहते हैं, वैसे मिट्टी के अंदर घुमा फिरा कर उसका हाल बेड़ा गर्क कर देना। एनीवेज कम कंटिन्यू करते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले ओरिजिनल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप ओरिजिनल वीडियो भी देख सकते हैं। बाकी चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स
हिलाली साहब, what should we make out of it कि इतनी हमने सब कुछ किया, लेकिन अब एंड पे अगर हमारा एनएसए भी वहां पर नहीं जा सकता तो इसका क्या मतलब है? फिर अमेरिकन्स ने उनको घेर लिया या वो इंडिया के हाथों में चले गए? हाँ। क्या इससे हम अज्यूम करें?
इंडिया के हाथों में तो ज़रूर आएंगे, इसलिए उनको पैसे की ज़रूरत है और हिंदुस्तान पैसे के थ्रू काम करेगा उनके साथ।
ये बिल्ली थैले से बाहर आ गई कि पाकिस्तान के अंदर से एक पख्तून रियासत निकलने का चांस बन रहा है।
उस जुलूस के वो जो बैनर्स और होते हैं उन पे भी ऐसे चीज़ें लिखे गए जो मेरे ख्याल में अनफ्रेंडली थे, अनएक्सेप्टेबल थे। तो ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता।
पाकिस्तान इस पूरे खित्ते में इस तरह तन्हा रह जाएगा कि उसे सिर्फ हिंदुस्तान के ज़ेरे नगी होकर रहना पड़ेगा।
लेकिन अफगानिस्तान के जो तालिबान है, जो गवर्नमेंट आई है, उनका मूड मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, इसलिए कि उन्होंने तो जी मोईद यूसुफ साहब जाना चाह रहे थे, उनको भी मना कर दिया, इसलिए कि तालिबान ने कहा कि अपनी तशरीफ लेके आप मत आइए, अपनी तशरीफ अपने पास रखिए। तालिबान को कहेंगे कि भाई आने दो, मिलने तो दो ना, क्या हो गया, एक कप जो है वो क्या कहलाता है, वो अफगानी कहवा, अफगान कहवा, वो पीकर आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा।
इसमें आपने सांप इसलिए पाले हुए ना कि पड़ोसियों को जाकर ये तंग करेंगे, एक दिन ये सारे सांप आपको आके काटेंगे। अब वो काट रहे हैं, सामने आ गए।
हमारे पे बड़ा दबाव है।
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, पाकिस्तानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर का अफगानिस्तान का दौरा रद्द होने से पाकिस्तानी मीडिया का रोना धोना शुरू हो गया है। पाकिस्तानी मीडिया खुलकर यह बता रहा है कि भारत ने हमारे द्वारा खड़े किए गए अफगान तालिबान को हमसे छीन लिया। अब अफगानिस्तान फिर से हिंदुस्तान के इशारे पर काम कर रहा है। हमारी सारी की सारी बीस साल की मेहनत बेकार चली गई है। ड्यूरंड लाइन पर अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच पाक अफगान बॉर्डर पर तनाव बहुत बढ़ गया है।
अफगान लड़ाकों और पाकिस्तानी आर्मी के बीच भारी गोलाबारी भी हुई है। ड्यूरंड लाइन को लेकर तालिबान पीछे हटने को बिल्कुल भी तैयार नहीं है और वो इस मामले में पाकिस्तान की एक नहीं सुनना चाहता। इस पर इमरान खान की सरकार अब बहुत दुखी दिखाई दे रही है कि अफगान तालिबान का क्या किया जाए। So friends, let's start this very interesting video. Thank you so much.
Zafar Hilali साहब, डॉक्टर मुईद यूसुफ ने जाना था अफ़गानिस्तान, नहीं गए। दो तीन चीज़ें आ रही हैं कि शायद कोई बेहतर नताइज की तवक्को नहीं थी, और ये भी कहा जा रहा है कि शायद अफ़गानियों को भी इस पर इतराज़ था, वो डॉक्टर मुईद यूसुफ को कोई पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से सही स्टेक होल्डर नहीं समझते थे। What do you make out of it? वैसे तो कहा गया ये मौसम की ख़राबी की वजह से मुलतवी किया गया दौरा।
नहीं, अब तो वाज़ेह हो गया है समी साहब कि ये अफ़गान तालिबान एक डेमन एक डेमोन्स्ट्रेशन, एक जुलूस इनके ख़िलाफ़ ऑन अराइवल वो उनको पेश करते और उस जुलूस के वो जो बैनर्स और होते हैं उन पे भी ऐसे चीज़ें लिखे गए जो मेरे ख़्याल में अनफ्रेंडली थे, अनएक्सेप्टेबल थे। तो ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता ऐसे सोसाइटी में जैसे तालिबान का सोसाइटी है अफ़गानिस्तान में, वो ख़ुद ये अरेंज कर रहे हैं, वो ख़ुद ये इंस्पायर कर रहे हैं। This is unacceptable. मौसम वौसम वे तो सब डिप्लोमेटिक बातें हैं, एक्चुअली वजह तो वो था।
तो क्या हम इसको हिलाली साहब, व्हाट what should we make out of it?
और मेरे ख्याल में अब हम लोगों को सोचना चाहिए।
Hilali साहब, what should we make out of it कि इतनी हमने सब कुछ किया, लेकिन अब एंड पे अगर हमारा एनएसए भी वहां पर नहीं जा सकता तो इसका क्या मतलब है? फिर अमेरिकन्स ने उनको घेर लिया या वो इंडिया के हाथों में चले गए?
हाँ।
क्या इससे हम अज्यूम करें?
इंडिया के हाथों में तो ज़रूर आएंगे, इसलिए उनको पैसे की ज़रूरत है और Hindustan पैसे के थ्रू काम करेगा उनके साथ। अमरीक ये इतना अमेरिका का नहीं है, ये एक्चुअली बात हुआ ये है मेरे ख्याल में, हालांकि it's very early. हमारा जो फेंस है ना समी साहब, ये फेंस ना सिर्फ जो वो कहते हैं कि अफगानीज़ को रोकता है, जब मर्जी सर उठा के जो हथियार हो चले जाए पाकिस्तान, तो वो ना सिर्फ ये चाहते हैं कि जितना फेंस हुआ है उतना रोके, वो चाहते हैं कि जो बना है उसको भी उखाड़ें।
लेकिन हमें अपने मफाद तो सामने देखने हैं ना। हमें अब बिल्कुल अमेरिका के आगे इस वक्त यहाँ पर इस्लामाबाद में एक जो मैं जिस डिप्लोमेट से भी मिलता हूँ, वज़ारत ख़ारजा के जिस ऑफिसर से भी मिलता हूँ, अमेरिका की एक मोहब्बत के नशे में वो सरशार है और कहता है जी ताल्लुकात हमारे अब बहुत बेहतर हो रहे हैं, अब तो वो डेविड ब्लूम भी आ रहे हैं और वो हमारे एम्बेसडर तीन साल के बाद अमेरिका के एम्बेसडर यहाँ पे आ जाएंगे और अमेरिका से अब हमारे ताल्लुकात बहुत बेहतर होना चाह रहे हैं। तो ये जो एक अमेरिकन इन्फ्लुएंस हमारे जहनों पे है, ये तो हमें कहीं जाने नहीं दे रहा, ये तो बिल्कुल बिल्कुल हमें इसने स्टक कर दिया है हिलाली साहब।
देखिए, अगर वो ये बातें कह रहे हैं तो वो गलत हैं। अमेरिका हमारे साथ नहीं आ रहा है, अमेरिका ने फैसला कर लिया है। हिंदुस्तान उनका मेजर स्ट्रेटेजिक एलाई है, मेजर नेटो लाइक पार्टनर है, हमें भूल जाएं। और जो आदमी ये कहता है वो मेरे ख्याल में is not fit to be a diplomat.
उसके बाद जो गल्फ़ फोर्सेस हैं उन्होंने हमला किया भरपूर यमन में और कई दर्जनों लोग उनके मारे। अब इसराइल ये कह रहा है, उन्होंने ऑफ़र की है कि हम आपकी हिफाजत करने के लिए तैयार हैं और हम अपने सारे वसाइल आपको देने के लिए तैयार हैं। अगर ये हुआ तो फिर वो जो सारा सिस्टम है ड्रोन से बचने के लिए, मिज़ाइल से बचने के लिए, अगर वो इंस्टॉल किया गया वहाँ पर तो वहीं पर तो इसराइली उसको चलाएंगे सब कुछ। तो बाकायदा एक फ़िज़िकल प्रेजेंस इसराइल की यूएई में, अभी तक यूएई ने इसका जवाब नहीं दिया, but the offer is on the table, very serious level पर गुफ्तगू हो रही है। अगर ये ऐसा होता है तो what do you make out of it?
और हमारे फॉरेन मिनिस्टर फौरन उनको उनको फ़ोन करके कहने लगे बड़ी अफसोस की बात है, हम आपके साथ खड़े हुए हैं, हम आपके साथ इनके खिलाफ लड़ेंगे, ये वो।
नहीं नहीं, वज़ीर आज़म ने भी किया है, सिर्फ फॉरेन मिनिस्टर नहीं। हिलाली साहब, सिर्फ फॉरेन मिनिस्टर नहीं, प्राइम मिनिस्टर ने भी फ़ोन किया है।
हाँ बस, तो मुझे आप बताएं, thank you thank you thank you, बहुत अच्छी बात आपने रिमाइंड किया मुझे, thank you.
और बड़ी पेशरफ्त होने जा रही है कि ईरानी सदर साहब जो है वो रूस जा रहे हैं। ये क्या जो नई खिचड़ी पक रही है रश...
सर रशिया का जो एक रशिया का एक लॉबी जो है वो बनती चली जा रही है और पाकिस्तान को बहुत जल्द बहुत सारे फैसले करने पड़ेंगे, वरना पाकिस्तान इस पूरे खित्ते में इस तरह तनहा रह जाएगा कि उसे सिर्फ हिंदुस्तान के ज़ेरे नगी होकर रहना पड़ेगा। क्योंकि ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान और, और इंडिया जो हैं ये दोनों अमेरिका के साथ हो और एक ही जगह पे हो तो पाकिस्तान की इंडिया से ज़्यादा इज्जत हो।
एक ही ब्लॉक में हो।
बाहर निकलेगा तो इज्जत बनेगी।
चले जी ये तो हो।
लेकिन अफगानिस्तान के जो तालिबान हैं, जो गवर्नमेंट आई है, उनका मूड मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, इसलिए कि उन्होंने तो जी मोईद यूसुफ साहब जाना चाह रहे थे, उनको भी मना कर दिया। उनका इनका भी ट्रिप जो है वो अफगानिस्तान के लिए फिलहाल पोस्टपोन कर दिया गया है, इसलिए कि तालिबान ने कहा कि अपनी तशरीफ लेके आप मत आइए, अपनी तशरीफ अपने पास रखिए। तो फिलहाल सुना यही है कि जी उनका जो विजिट था वो पोस्टपोन हुआ है, आगे कुछ दिनों के बाद हम फिर हाथ पांव जोड़ के तालिबान को कहेंगे कि भाई आने दो, मिलने तो दो ना, क्या हो गया, एक कप जो है वो क्या कहलाता है वो अफगानी कहवा, अफगान कहवा, वो पीकर आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा। और वो भी तो गए थे ना हमारे पिछले डीजीआईएसआई, तो चाय पीकर वापस आ गए थे, उसमें इतना कौन सा इशू है। लेकिन खैर देखते हैं कि तालिबान आने देते हैं या नहीं।
राइट फ्रेंड्स, सो ये वीडियो जिसमें डिस्कशन की गई है रिगार्डिंग पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान और इंडिया के बारे में, मतलब कि पाकिस्तान का जो आ, ये मिनिस्टर है मोईद यूसुफ और कुछ इस तरह से करके नाम है, खैर मुझे तो नाम भी इनका याद नहीं है। एनीवेज ये जो है ये गए हैं अफ़गानिस्तान के लिए, इन्होंने जाना था, काफ़ी चर्चे हो रहे थे कि इन्होंने इकनॉमी के ऊपर डिस्कशन करनी थी और उसी से रिगार्डिंगली बातें भी करनी थी। लेकिन अब बात समझ में ये आने वाली है कि <laughs> मतलब ये लोग इतने टाइम से उनको सपोर्ट कर रहे थे और मुझे तो हंसी आई जब उन्होंने ये बात बोली कि bees saal तक ये लोग एक दूसरे को हम लोग सपोर्ट करते रहे और आज वो लोग हमें ही मतलब कि मना कर रहे हैं अपने मुल्क में आने से, बातचीत करने में मना कर रहे हैं, या तो वो इंडिया के हाथों बिक गए या तो वो यूएस के हैंड ओवर हो गए। <laughs> मतलब कि उनको पैसा चाहिए इसलिए वो इंडिया, मतलब कि हर चीज़ में इंडिया आ रहा है बीच में। चलो ठीक है, पाकिस्तान की यहाँ पर हम सोच को सलाम करते हैं, मतलब कि हमारी यहाँ की जो गवर्नमेंट है जिन्होंने उनको सपोर्ट करने की कोशिश की, वो ये बोलते हैं कि तालिबान जो है उनको सपोर्ट करेंगे तो कल को वो हमारे लिए बहुत ही ज़रूरत के वक्त काम आएगा। लेकिन यहाँ पे एक बात साबित हो जाती है कि कुछ भी हो जाए ना, आप मुस्लिम, ये जो कहते हैं ना कि मुस्लिम मुस्लिम भाई होते हैं आपस में, तो आज के दौर में ऐसा कुछ भी नहीं है और यही रियलिटी है कि मतलब कि जब ज़रूरत थी तो तालिबान पाकिस्तान के साथ साथ घूम रहा था, लेकिन जब पाकिस्तान की ज़रूरत, उनको पता है कि अब पाकिस्तान हमारे काम हो गया, स्टेबल हो गई हमारी गवर्नमेंट, अब वो क्या कर रहे हैं, अब उन्होंने दूसरे लोगों के साथ कनेक्टिविटी बना ली है। और हमारी गवर्नमेंट <laughs> के ऊपर मतलब मतलब कि यहाँ पे उन्होंने एक कॉन्सेप्ट बनाया हुआ था कि तालिबानी सिस्टम यहाँ पे भी होना है, मतलब यहाँ की आवाम तक ही सोचती है कि यहाँ पर ये तालिबानी सिस्टम होना चाहिए, लाइक इस्लामिक सिस्टम होना चाहिए, औरतों को पर्दे में रहना चाहिए, लाइक उनका इस तरह का कॉन्सेप्ट बन गया है। लेकिन मैं ये बात समझती हूँ कि यहाँ पर जो इन्होंने इतने साल तक उनको सपोर्ट करते रहे हैं और उनकी वजह से हम लोग इतना इकनॉमी में डाउन हो गए, हमारी सिस्टम इतना डाउन होता जा रहा है, हम लोग आईएमएफ में ग्रे लिस्ट में घूमते फिरते रहते हैं, मतलब कैसे हमने घर ही बना लिया आईएमएफ में। तो खैर मैं यही कहूँगी कि हमारे यहाँ का जो सिस्टम है इसको बेहतर बनाना बहुत ही ज़रूरी था, लेकिन हमने बहुत डाउन कर दिया जस्ट because of Afghanistan. तो अभी भुगतेंगे। अब जाहिर सी बात है ये सब तो हमें बर्दाश्त करना ही है क्योंकि ये बीज हमने ही बोया है। और अब मतलब कि इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है कि पाकिस्तानी जो गवर्नमेंट है और पॉलिटिक्स है, उन लोगों को ही वहाँ पर आने की इजाज़त नहीं है। और दूसरी बात तो बड़ी बात तो ये है कि हमारी खुद की भाई जो इकनॉमी है वो इतनी डूब चुकी है, इतनी डाउन हो चुकी है, उसके बावजूद ये लोग जो कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। और उन्होंने वही उनको जाकर एक आ, मतलब क्या उनको क्या बताने जा रहे थे कि हम लोग डूब रहे हैं, अभी डूबे तो नहीं, ये कहने जा रहे हैं, मतलब कि यार कुछ भी। तो खैर मैं यही कहूँगी कि जो है वो इंडिया का बीच में आ रहा है, चलो तालिबान इस चीज़ को अंडरस्टैंड करता है कि हमें कहाँ से फ़ायदा है, वो उस तरफ जाता है। तो एटलीस्ट अब हमें भी समझना चाहिए, हमारी गवर्नमेंट को भी वक्त आ गया है कि समझ जाना चाहिए कि उनको किस चीज़ में फ़ायदा है। जब तालिबान जैसे कंट्री, तालिबान जैसे लोग जो हैं वो एक टाइम था कि वो आ, मतलब कि ये हिंदू काफिर ये सारी चीज़ों में लगे हुए थे, लेकिन आज वो लोग ही इंडिया के साथ अगर सपोर्ट में हैं, यूएस के साथ हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम लोग ही बस एक उसमें आ, मतलब कि एक अलग साइकी, अलग सोच में बैठे हुए हैं कि हमने बस एक ही चीज़ को फॉलो अप करना है। तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को इसके ऊपर अब सोच लेना चाहिए। दूसरी मुस्लिम कंट्रीज़ को देख लो, वो भी अपने आप को चेंज कर रहे हैं डे बाय डे, तो अब पाकिस्तान को भी अपनी थिंकिंग गवर्नमेंट को चेंज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इवन दो अब तो हमारे सामने एग्जाम्पल है ये अफ़गानिस्तान के जो तालिबान हैं उनकी। तो खैर आपका क्या कहना है इस वीडियो के बारे में ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, till then take care, bye bye.